तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो कि इसमें कहा जाता है एक ब्लॉक है जो mass m plus on smooth wedge of inclination theta, एक स्मूथ वेज है जिसकी inclination ये थीटा ऑलरेडी गिवन है। The whole system accelerated horizontally shows that block does not slip on the wedge. मतलब वेज के रिस्पेक्ट में अगर मैं वेज से यहाँ से देखता हूँ, वेज पे ये हमारा जादूगर है, ये ऑब्जर्वर कहीं भी जा सकता है। तो अगर ये ऑब्जर्वर वेज से देखता है, ठीक है, तो ये क्या देखेगा, ये देखेगा कि ये जो ब्लॉक है मुझे रेस्ट में नज़र आ रहा है और पूरा सिस्टम ए एक्सेलरेशन से है। लेकिन जो ग्राउंड पे बैठा जादूगर है, जो ग्राउंड पे बैठा हुआ ऑब्जर्वर है, तो ये जो ऑब्जर्वर ये कहेगा कि नहीं भाई ये तो मुझे नज़र आ रहा है, ये आगे जाता हुआ, ठीक है, इसको आगे जाता हुआ नज़र आएगा ब्लॉक, इसके रिस्पेक्ट में रेस्ट आएगा। तो ये दोनों अगर सॉल्व करें तो दोनों जो है दोनों सेम सोल्यूशन देंगे। ऐसा नहीं है कि दोनों के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बदल जाएगा, सॉल्व करने के फ्रेम बदले, सोल्यूशन सेम रहेगा, ठीक है ना। The force exerted by the wedge on the block, ये जो पूरा वेज है, this is the wedge, ये पूरा वेज जो है ब्लॉक पे कितना फोर्स लगा रहा है, जो ब्लू कलर का वो ब्लॉक है, तो हमें निकालना, देखो स्मूथ सरफेस है तो सबसे पहले अगर मैं फोर्स यहाँ एनालिसिस करता हूँ तो इस वेज पे, ठीक है ना, ये इस ब्लॉक पे कुल कितना फोर्स लगेगा ये देखते हैं। सबसे पहले इस ब्लॉक पे नॉर्मल लगेगा, ठीक है ना, मैं इस नॉन इनर्शियल फ्रेम से कर रहा हूँ, सूडो से कर रहा हूँ, इससे ऑब्जर्वर जो उसी पे बैठा है, ठीक है। तो ये अगर तुम देखोगे, आप इसे भी कर सकते हो, ये न्यूटन का ये जो ग्राउंड पे है वो न्यूटन, ये वाला ऑब्जर्वर न्यूटन के नियम लगाएगा, ये NLM लगाएगा, और ये जो ऑब्जर्वर है ये लगाएगा सूडो फोर्स अप्लाई करेगा, ठीक ना, तो ये सूडो अप्लाई करेगा। तो इस पे नॉर्मल जो है वेज लगाएगा और यहाँ से एक वेट mg जो कि अर्थ लगाएगी, इसका मास m है। इसके अलावा इस पे तुम देखोगे तो ये हॉरिजॉन्टल वाली लाइन है और ये वर्टिकल वाली लाइन है। सिंस इसके रिस्पेक्ट में फर्स्ट जो ऑब्जर्वर है इसके रिस्पेक्ट में ब्लॉक कहीं नहीं जा रहा है, तो इसके अलावा एक सूडो लगाएगा। सूडो कैसे लगाते हैं, मास ऑफ the body जिस पे लगाया जा रहा है, acceleration of the frame that is ma, ये तीनों मिल के ब्लॉक को रेस्ट में रखे हैं। तो नेट फोर्स जीरो है यार, नेट फोर्स जीरो है तो रिजल्टेंट ले लो, नेट फोर्स जीरो है तो इसका मतलब ये हुआ कि रिजल्टेंट जीरो होगा। तो सबसे आसान है देखो, तो नॉर्मल का कंपोनेंट कर दो, अगर तुम नॉर्मल के कंपोनेंट कर दो तो ये क्वेश्चन एक लाइन में हो जाएगा। तो अगर ये थीटा है तो ये भी तो एंगल थीटा है और ये भी एंगल क्या है भाई, थीटा है। आप किसी भी तरह से रिजॉल्व कर सकते हो, सभी सोल्यूशन सेम देंगे क्योंकि नेट फोर्स इन तीनों का वेक्टर सम जीरो है। तो नॉर्मल का एक कंपोनेंट ऊपर आएगा जो आएगा एन कॉस थीटा, और नॉर्मल का एक कंपोनेंट इधर आएगा जो होगा एन साइन थीटा। अब आप देखोगे तो एन साइन थीटा सूडो को बैलेंस किया होगा और n cos theta mg को बैलेंस किया होगा, तभी तो नेट एक्सेलरेशन जीरो दिखेगा इसको। तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ सिंपली, अगर मैं इक्वेशन लिखता हूँ तो n cos theta balance किया होगा वेट mg को, और हमें यहाँ नॉर्म नेट फोर्स जो ब्लॉक जो वेज लगा रहा है वो नॉर्मल ही तो है, नॉर्मल n की वैल्यू हमें निकालना है, नॉर्मल फोर्स ही निकालना है क्योंकि वेज नॉर्मल ही लगा रहा है। तो यहाँ से नॉर्मल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, mg upon cos theta, और कॉस थीटा की वैल्यू mg और ये सेक थीटा के इक्वल है, तो ये यहाँ से आ जाएगा। या नॉर्मल की वैल्यू यहाँ से n sine theta is equal to ma भी होगा, तो नॉर्मल की वैल्यू ये भी आ जाएगी ma upon sine theta, ठीक है ना, मतलब ma और यहाँ से कोसेक थीटा, ठीक है ना। तो ये दोनों सोल्यूशन अपने आप में सही है, ठीक है ना। तो यहाँ से आप देखो किसके टर्म में दिया है, mg sec theta के टर्म में दिया है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। Thank you, bye bye, take care.